हरियाणा मेडिकल काउंसिल ने फर्जी दस्तावेजों के आधार पर रजिस्ट्रेशन प्रमाण पत्र के लिए आवेदन करने वाले डॉक्टरों पर नकेल कसनी शुरू कर दी है। ऐसे ही सात डॉक्टरों की NOC फर्जी मिलने पर काउंसिल की तरफ से कार्यवाही अमल में लाई गई है। एचएमसी ने पाँच डॉक्टरों का रजिस्ट्रेशन रद्द कर दिया है, दो का रजिस्ट्रेशन रद्द करने की तैयारी चल रही है। बाकायदा इन सभी के खिलाफ एफआईआर भी दर्ज करवाई जाएगी, जिसे लेकर काउंसिल की तरफ से डीजीएचएस डॉक्टर मनीष बंसल और डॉक्टर कुलदीप को भी जानकारी मुहैया कराई गई है। इस पूरे फर्जीवाड़े की पोल काउंसिल के चेयरमैन डॉक्टर आर के अनेजा के गहन जांच के बाद खुली है, जिसके तहत अब उन्होंने पुलिस को एफआईआर के लिए पत्र भी लिखा है। ऐसे ही एक अन्य मामले में भी काउंसिल ने लीगल ओपिनियन के लिए केस भेजा है, जिस पर राय मिलते ही डॉक्टरों के खिलाफ एफआईआर दर्ज करवाई जाएगी। हरियाणा मेडिकल काउंसिल के रजिस्ट्रार डॉक्टर मनदीप सचदेवा ने बताया कि जिन पाँच डॉक्टरों ने फर्जी NOC के बल पर रजिस्ट्रेशन के लिए काउंसिल के पास आवेदन किया था, उनका रजिस्ट्रेशन रद्द कर दिया गया है। इनमें डॉक्टर प्रवेश कुमार ने फर्जी NOC दी थी, जिसकी मध्य प्रदेश से सत्यता पता लगाई गई। मध्य प्रदेश ने यह NOC फर्जी होने की बात कही। इसी तरह डॉक्टर अंकित त्यागी की फर्जी NOC को पता लगाने के लिए एमएमयू मुलाना भेजा गया था, जहाँ से उसके फर्जी होने का पता चला। बता दें कि हरियाणा मेडिकल काउंसिल ने यह जांच हेल्थ मिनिस्टर आरती राव के निर्देश पर शुरू की है। जांच के दौरान काउंसिल के पास रजिस्ट्रेशन के लिए पहुँचने वाली हर NOC की सत्यता का पता लगाया जाता है, जिसके बाद ही चिकित्सकों को रजिस्ट्रेशन प्रमाण पत्र जारी किया जाता है। बाकायदा काउंसिल की कार्रवाई से डीजीएचएस को भी जानकारी दी जाती है। मामले में काउंसिल से जुड़े अधिकारियों का कहना है कि अगर किसी की NOC फर्जी पाई जाती है तो एक तरह से वह फर्जी डॉक्टर ही होता है। काउंसिल आगे इस निष्कर्ष तक भी पहुँचने का प्रयास करेगी कि आखिर ऐसे गलत लोगों को फर्जी NOC कौन जारी करता है और इसमें कौन लोग शामिल हैं, जिसके बाद ही रजिस्ट्रेशन प्रमाण पत्र जारी किया जाता है।